से बॉल काट रहे हैं इसके बॉल ही नहीं काट रहे हैं थोड़े से कटे हैं देखो बहुत जाद मुश्किल से काट रहे हैं और उसके आँखो में आपने बाद को निकाल दिया काफी सारे और काफी सारे बाजरे के पास ही आगे हैं इन्हें काफी सारा मैं डाल देता हूं यह जल्दी इने भी निगाल देता हूं वह बाहरा आजाओ जल्दी से एक तो यह सब को मारती है इसके बच्चे है ना बाकि उन्हें भी बाहर निकालना जल्दी बही जल्दी निकलो और मैं इस वाले केज में आगया हूं और सोरे पेरेट वगरा सोरे मज़े में जल्दी से ना अब ने खाने के लिए दे दिया था और यह अभी तक नहीं उड़ सकता बिल्कुल भी वाकि सिल्की परे चली गई यह इस वाले को भी निकालना बाहर आजो बई आर यह निकालने की देर थी और इनने लड़ना स्टार्ट कर दिया रुख जा रुख जा परे जा परे परे भाग गया है को मैं बाहर ले आया हूं यह नीचे उतरने कोई कर यह कैसो यहां देखो यार यह यहां पूरा दिन घूमती रहती है पहले बहुत कम आती थी आप देखो इसका मूड नहीं है जा रही है वाकिना मंकी हमारा गंजा ही होता जा रहा है यह भी जल्द चला जाए या इसलिए मैं दोनों को एक साथ बाहर नहीं निकालता अभी न जल्दी से रैबिट्स को डाइट डालनी है उनकी वह भी निकाल देता हूं जल्दी से उन्हें जल्दी बहुत बुक हैं और हमें जल्दी बहुत ज़्यादा शाम होती जा रही है यह वाले भीजना यह था हूँ कितने प्यारे लगरे हैं बाकी यार हमारे केश का कम भी स्टार्ट होने वाला है और यहां से इनके इसका ना मैंने बहुत अच्छी लुक सोच रखिया यहां से पत्फर और बहुत ही कमाल बनाना है झल्दी जल्दी यार अगर आपने पर्सू वाली वीडियो देखिया तो आपको पता होगा हमने इसे सीगल को रेस्क्यू किया था वो भी उसके अंदर गया हुआ है तो आप इसकी तबीएतना काफी ठीक है काल हम इसे भी रिलीज कर देंगे बाकि उसे अभी तक जखम है मैं यह जगा बलर कर इसके भी सार पर इनमें से यह वाली मुर्गिनों सब को मारती है आज मैं सोच रहा हुए हम बंद कर गया जाते हैं क्यूंकि सब की शामत है हुए है सब को मार पड़ रही है इसकी वह नेक्स डे है और हमने अपने मंकी को भी बाहर निकाल लिया और डक्स के लिए पानी कोई भी नहीं देख रही है यह बाकि आ रही है वस यह खा लेंगी मैं इन्हें थोड़ी से और डाल देता हूं वाकि आज हमारा कच्पा उपर उपर आया वैटा है हां बही बाहर निकालते हैं चोटे को भी निकालते हैं लेगिन थोड़ा टाइम के बाद बाकि रैबिट स गई है अब शायद से हमें इसके बाल काड़ने पड़ें और इसे दवाई पिलानी पड़े रहे रहे हैं पिला तो कुछ करते हैं यारब बहुत ज़्यादा बीमार है मैं उसके लिए कैंची लिया हूं बाकि गयो ना फोजना यहां पर गड़ा मचाई जा रही है भाग थोड़ी से डाक्स वाले केज में अभी आग खा लेंगी बाकि मुर्गियों वाले में ज्यादा डालनी पड़ेगी यलो बाई यलो यलो और भी दे दो बाकि थोड़ी से बाहर डाल दो वहां पर डाक्स के करीब हमारे पास दो कैंची हैं लेकिन हम छोटी वाले का यूज़ करेंगे हाँ भई पोलिश इसके ना बाल पकड़ो फिर मैं इसे काटू पहले आगे से यहीं से काटू ना काटो काटो चोटी से तो बहुत चोटे चोटे काट रहे हैं यह देखो हमें लगता बड़ी का यूज़ करना बढ़ेगा जार दिखाना दूसरी कैंची यह आ गई पकड़ो अराम अराम से अराम अराम यह तो काटी नहीं रहे बहुत मुश्किल से काट रहे हैं इसके बाल कि इस बोहत बहुत बड़े बाल एंस लिए इसने से बाल काड़ रहे हैं इसके बाल काड़ेंगा अभी थोड़े से कटखें देखो बहुत ज्याद़ मुछ इसकी आंकों में वालैंदा केज में रखना है यहां यार हम यह हुए हैं समझ भी काड़ने हैं काटो काटो यारा अभी अपने सारे पृंदों को भी बन्द करना है ऑगी यहां पे अभी तक हमारे केज का काम सेटारत नहीं हुआ काफी दिन हो गई है यह बास एक दो है इसे जल्दी जल्दी ने बंद करना है रैबिसाज बाहर निकले ही नहीं है बिल्कुल ही और मैं यहां फीड रखके भूल गया हूँ वे पत्ते के इर्द गिर्दा की है सारी फीड आपको काप से अपने चूजे भी नहीं दिखाए वो उस वाले सामने वाले केजिस में है बिल्कुल ठीक ह मैं आपको काल वाली वीडियो में दिखाऊंगा बाकी डाक्स भी यहां पर मज़े कर रही है अब ना मंकी को जल्दी से बंद करना है पता नहीं यह बंद भी बहुत मुश्किल से होगा खा रहे ना बैठके जब खाये तब किसी की नहीं सुनता और यह हर तरफ से गंजा हो है सब कुछ यह तो हो गया कले और बाकी ना मैं आपको सीगल दिखा देता हुए उसकी तब्यात काफिया तक ठीक हो गई है वाकि जो डाव है उसकी भी तब्याट ही हो रही है तकरीब न ठीक होती जा रही है बाकी वह चूज़ा उसके उपर आया हुए बाकी बस आज की व और यो में